नवस्कार दोस्तों मैं हूं रंजीत और स्वागत है आप सभी का आरकेजे सिविल पार्ट साला योटूब चैनल पर दोस्तों आज है बारा मई 2024 और दिन है रवीवार रवीवार के दिन दाहिंदू में एडिटोरियल नहीं रहता है और मैंली यहां पर फोकस किया जाता है साइन्स वाली ने उसके उपर तो आज हम साइन्स के अंतर तीन बड़े बड़े टॉपिक डिसकस करने वाले हैं इसके बाद हम चोटे मोटे आर्टिकल देखेंगे जो कि साइन्स से रिलेडेड हैं इसके बाद हम दाहिंदू की ख़बरों को देखेंगे तो पहला एडिटोरियल स्वरी पहला जो आर्टिकल हम यहां पर डिसकस करने वाले हैं वह है अल्ट्रा प्रोसेज्ड फूर्ट से रिलेडेड आज के सबय में हम जो तले भुनी चीज़ें पैकेट वाली चीज़ें खा रहे हैं और भी बहुत सारी चीज़ें जो हम खा रह रही है ऐसा कुछ यहां पर रिशर्च किया गया है उसके उपर हम चर्चा करने वाले हैं इसके बाद हम बात करेंगे फ्लू और अभी जो हमारे केटल रहते नौर्मली देखा जाएं आज के समय में जानवरों से इनसानों बहुत सारी संक्रामक रोग फैल रहे हैं बहुत स जानवरों से इनसानों तक फैल सकता है इसके बाद हम देखने वाले हैं हिमालियन मेगपाई के बारे में भी साइन्स में थोड़ा सा दिया है तो इसके बारे में भी हम यहां पर चर्चा करने वाले हैं तो दोस्तों चलते हैं और देखते हैं साइन्स की हम पहली न्यूस जो की अल्ट्रा प्रोसिज्ट फूड से रिलेटिड है नॉर्मली देखा जाए जो चीज़ें आप घर में बना करके खा रहे हैं और वहीं यह दी दुकान में कोई चीज़ आपको बनी बनाई पैकेट में बंद मिल रही है दोनों में कितना अंतर होता है और यह जो प्रोसिज्ट अल्ट्रा प्रोसिज्ट फूड रहते हैं इन में कौन-कौन से पोसकत पाये जाते हैं जो की हमारी बॉड़ी के लिए हानिकारक होते हैं इसके बारे में आपर हम चर्चा करने वाले हैं साथ ही साथ इसमें बताया जा रहा है ये पहले टाइप में अपने आप में ऐसा रहा है कि इसका अध्यन किया गया है यदि कोई वेक्ती अल्टरा प्रोसिज्ट फूड खाता है तो उसका रिस्क कितना जादा रहता है अर्ली डैथ के उपर इसका मतलब यह है जो लोग अल्टर प्रोसिज्ट फूड जादा खाते हैं पिज्जा, बर्गर, बहुत सारी जो चीजें हैं जैसे कि आप चिप्स ले लीजिए यह सारी जो चीजें हैं हमरे हैल्ट को नुक्सान पहुचाती हैं साथ ही साथ में अर्ली डैथ कभी रीजन बनती है अदमी की समय से पहले मृत्य हो जाती है देखिए जादतर हम जो अल्टर प्रोसिज्ट फूड खाते हैं इनमें साल्ट, सुगर, फैड, एड़ेटिव्स, प्रिजर्वेटिव्स, ऐसे बहुत सारे जैसे की ऑफिसियल कलर्स वगेरा एड़ कर दिये जाते हैं खान पान में कैंडी है, सॉफ्ट ड्रिंक है, पिज्जा है, चिप्स है ये सारी की सारी जो चीजे हैं, ये अल्टर प्रोसिज्ट फूड की अंतरकत आ जाती हैं लेकिन ये जो अल्टर प्रोसिज्ट फूड होता है, आज की समय में विज्जापन इनका बहुत ज़्यादा किया जाता है विज्यापन की दुनिया बहुत आगे निकल चुकी है अल्ट्रा प्रोसिज्ट फूड्स की इनकी बुराईयों को बिल्कुल नहीं बताया जाता है बस अच्छा और टेस्टी ही प्रस्तुत किया जाता है जन्ता के सामने देखिए यदि जादा मात्रा में हम इनका कंजप्शन करते है न तो हम अल्री अर्ली डेद का जो रिस्क है न उसके और भी जादा करीब चल ले जाते है वहीं यदि हम बात करें जो जितने भी अल्ट्रा प्रोसिज्ट फूड्स होते है न ये हर जगह जो है इनके उपर आप रिस्ट्रिक्ट नहीं लगा सकते हैं लेकिन कुछ-कुछ फाइंडिंग निकल करके यह आई है वह प्रोवाइट करती है सपोर्ट फोर लिम्टिंग कंजप्शन ऑफ सर्टेन टाइपस ऑफ अल्ट्रा प्रोसिज्ट फूड फूर लॉंग टर्म हैल्थ लेकिन हमें कुछ- यदि आप अपनी जो है हेल्थ को लॉंग टर्म के लिए रखना चाहते हैं वहीं यदि हम रिस्क की बात करें तो हाइर रिस्क ऑप ओविसिटी मुटापा बढ़ता है हार्ट से रिलेटिड डिशीज होते हैं डैप्टेज की बिमारी होती है बाउल कैंसर होता है बाउल कै स्पेस्फिक डैथ इस्पेसली ड्यू टू कैंसर कि सर्वे जो कराया गया था कितने लोग इसमें सामिल थे क्या क्या इसके फाइंडिंग रही है तो देखिए जो अल्टरनेटिव हेल्दी इटिंग इंडेक्स 2010 है इसके हिसाब से देखिए ओवराल जो डाइटरी क्वालि अब पीरियट की बात करें 34 साल का हमने टाइम पीरियट उठा लिये हैं वैग्यानिक लोगों ने यह नोटिफाई किया था कि 48193 लोगों की डैथ हुई है 13,557 इसमें कैंसर के चलते चलते खत्ब हुए है इसके अलावा जो 11,400 सूला डैथ है यह कार्डियो वसकूलर डिसीज के चलते चलते हुए 3926 हुई है रैस्पाइरिटरी डिसीज 6343 हुई है नियूरो डिजेनरेटिव डिसीज के चलते चलते अब हम कंपेर करते हैं पार्टिसिपेंड्स को इन दा लोवेस्ट क्वार्टर ऑप अल्ट्रा प्रोसिज्ट फूड इंटेक ऐसे टाइम पीरियर्ड से जहां पर बहुत ही कम इसका इस्तमाल किया गया है तो दोज इन दा हाइस्ट क्वार्टर एवरेज सेवन सर्विंग पर डी हैड फूर परसेंट हायर रिस्क ऑफ टोटल डेथ देखिए जहां पर जिस महीने में जिस टाइम पीरियर्ड में इसका जादा इस्तमाल हुआ है न वहां पर जो डेथ का आकड़ा है वो बढ़ गय जई आफ गया है 9 परसेंट हाइड है रिस्क आफ अधर डेड़ डेड ह आइंड 8 परसेंट हायर रिस्क आफ नीऊडेयर ट्यू डएट इस प्रकार से जहां-पर इंक जादेष्न माल किया जा रहा है वहां पर जो डेथ का अधर हाम है 9 अपर्सेंट लोग जा रहे हैं 8% neuro degenerative death हो रही है तो इस प्रकार से कोई भी associations इस प्रकार से were found for death due to cardiovascular disease, cancer और respiratory disease इसमें से कोई भी ऐसा नहीं था जिसको सीदे सीदे आप relate करेंगे respiratory disease से, cardiovascular disease से, हर्दा सम्मन्दी रोग से इसके बाद second वाली जो news discuss करने वाले है यह H5N1 virus, avian infrengia बिमारी से related है इसको H5B1 bird flu के नाम से भी जाना जाता है यह एक highly pathogenic virus होता है जो की primary तोर पर circulate होता है birds में but can infect mammals लेकिन पक्षियों के अलावा यह जो इस्थंधारी जीव होते हैं उनमें भी यह पाया जाता है फैल सकता है इस फाइबन के origination की हम बात करें कि कहां से इसकी उत्पत्ती हुई थी तो इसका outbreak हमको देखने को मिला था चाइना में 1996 में इसके बाद यह तेजी के साथ में फैल देखें यह एक्रोस यूरोप आफरीका एसिया नौथ अमेरिका साउथ अमेरिका एंड में लेंड अंटार्क्टिका में तक फैल चुका है इंडिया ने इस बीमारी को पहली बार सेज किया था एच फाइव एनवन आउटब्रेक को स्टीट ओफ महराश्ट्रा एंड गुजरात में सन 2015 में इनिमल्स के उपर इसका क्या इंपेक्ट पड़ सकता है वाइल्ड वर्ट की बात करें इसमें इंक्लूड़ेड है कैलिफॉर्णियन कॉंडोस इन में एस फाइव एनवन बीमारी देखने को मिली थी दा मैन इस्पीसिस अफेक्टेड यूजड टूबी चिकन एंड जो सब सबसे मुख्य कहना चाहिए पक्षी रहा था वह है कि इनकर इस्तमाल जो है चिकन के तौर पर किया जा रहा है मैरीन मैमल सच सी लाइन एंड डॉल्फिन है उस सफर्ड मास डैथ इन वीजन लाइक चिली एंड पेरू चिली एंड पेरू में लाइंस एंड डॉल्फिन्स की संख्या बहुत ज्यादा ऐसी थी जो कि इस बीमारी से खतम हुए हैं कुछ इस्तंधारी जीव ऐसे हैं जैसे कि फॉक्स हैं प्यूमास हैं बीर्स हैं नौर्ट अमेरिका में एंड फार्म मिंक्स इन इस्पैन एंड फिल्लैंड हैं आल्सो बीन इंफेक्टेड क्या होता है ये इनफेक्टेड जानवरों को खाते हैं और उन जानवरों से ही इन जानवरों में भी ये वाइरस फैलते जाता है इसके बाद हम चलते हैं सी देन्यूस की तरफ तो देखिए अभी हाल फिलाल मैं देखिए अभी तक यदि देखा जाए ना तो अभी हम इसका जो अध्यन करते थे बर्ड फ्लू का वो जानतर हम बर्ड के उपर ही कर रहे थे लेकिन अब इसके असर का अध्यन किया जा रहा है केटल्स की उपर क्या ये जो केटल्स होते हैं जैसे की डेरी में जो पसु पाले जाते हैं गाए भैस पाले जा रही है इनकी उपर क्या इसका असर पढ़ सकता है क्या यहां से भी ये चीज फैल सकती है क्या इन में भी कहीं पर ये पाई गई है ये जो H5N1 वाइरस होता है ये डिटेक्ट किया गया है high concentration in milk दूद में ये ज़्यादा पाया गया इसका मतलब ये है दूद देने वाली जो गाये है इनके दूद में ज़्यादा पाया गया वहीं यदि आप जो infected dairy cattle की तुलना करें 8 levels greater than that seen in respiratory samples एक तो हमने दूद का सेंपल लिया और दूसरा सेंपल उठाया था इसकी सासों का तो ज़्यादा तर किस में मिले हैं हमको ये वाइरस दूद में मिले हैं तो हमको जो higher concentration देखने को मिला है मिल्क के सेंपल में इसको compare किया गया था respiratory सेंपल के साथ में ये suggest किया जा रहा है कि H5N1 जो pathogenesis हैं in cattle differs from other mammals इसके अलग हैं और दूसरे जानवरों के अलग हैं ऐसी यहाँ पर तुलना करी जाती है तो गायों का जो memory glands होता है उसको जादा प्रभावित कर रहा है साथ इसी के चलते चलते गाय का जो दूद है उसमें ये ज़्यादा concentration देखने को मिली है बोथ human and duck receptors are highly expressed in memory gland of cows अब सीधी सी बात है गाय में ये फैला है तो जो इनसान है and ducks हैं ये लोग भी प्रभावित होने वाले इस प्रकार से देखा जाए human में भी वो चीज है ducks receptors में भी वही चीज है तो इसका मतलब ये हो गया है कि इस gland ने opportunity पैदा कर दी है कि H5N1 virus easily animal से human में spread हो सकता है जबकि पहले हम बोलते थे ये जो pigs हैं, sewer हैं इनको evolutionary lab बोला जा रहा था कि भाई आप जो है flu को host करते हैं due to the presence of human flu and avian flu host cell receptors in the respiratory tract तो इनका जो respiratory tract हुआ करता था उसमें ही ये virus पाया जाता था इसके बास science की next वाली news हम यहाँ पर discuss करने वाले हैं जो कि महिलाओं और climate change से related हैं अभी हाल फिलाल में एक study सामने आई है जिसमें बोला जा रहा है कि climate change का जो असर है महिलाओं और बच्चों में जादा खतरे पैदा कर रहा हैं तो जो महिलाओं हैं और बच्चे हैं कौनकों से state के हम बात कर रहा हैं बिहार, गुजरात, उत्तरप्रदेश, महराष्ट, मदप्रदेश, आनप्रदेश, वेस्ट बंगाल, तेलंगाना ये ज़्यादा vulnerable की category में रखी जा रही है climate related disaster ये जो चीज हमें पता चली है एक internal study है जिसको commission किया गया था Ministry of Women and Child Development के द्वारा बच्चे सबसे ज़्यादा इससे प्रभावित होते हैं यदि हम other लोगों से तुलना करते हैं ऐसे बच्चे जो की climate change से प्रभावित हो रहे हैं बोला जाता है कि ये stunted, underweight and more vulnerable to early pregnancies इसमें बोला जाता है बच्चों की height नहीं बढ़ पा रही है बच्चे कम बजन वाले पैदा हो रहे हैं साथ ही साथ में early pregnancy जैसी चीजे हमको देखने को मिल जाती हैं अब इसमें कुछ-कुछ जो इसू उठाए जा रहे हैं उनको overlook किया जा रहा है मतलब आज के समय में जब भी हम climate change की बात करते हैं तो इसमें महिलाव और बच्चों को भूल जाते हैं इसी से हम policy formulation अच्छी तरह से नहीं कर पा रहे हैं ऐसा कहना है ठीक है सौम्या सौमिनाथन का अब आपको ये भी समझना है कि आखिर किस-किस प्रकार से climate change महिलाओं को प्रभावित कर सकता है एक्जामपल की तौर पर आप देखी रहे हैं घर के काम भी करना है पीने के लिए पानी लेने भी जाना है दूर-दूर तक गुंडे ले करके जहां पानी की availability है कि नहीं है और नहीं है तो और उनको परिसानी जहिलना पड़ेगा घर के काम भी करना है खेत के काम भी करना है और पानी लाने के लिए भी जाना है वहीं एधी घर में फसल अच्छी नहीं होती तो महिला को भी बाहर काम करने के लिए जाना पड़ेगा पूरुस तो करते हैं साथ ही साथ में उसको भाहर में भी करना है और बाहर में भी जाना पड़ेगा इसमें बोला जा रहा है कि यदि हम 70% इंडियन डिस्टिक की बात करें ये high risk of flood के अंतर गताते हैं, drought के अंतर गताते हैं, cyclone, drought, flood 70% जिला ऐसे हैं जहां पर इनके आने की संभावना बहुत जादा है महिलाओं की हम बात करें, उन बच्चों की बात करें जो की under nutrition में चल रहे हैं, जिनको बहुत कम पोसकतत्व मिल पा रहे हैं तो जो teenage pregnancy है and domestic violation, violence indicator in these hot spots are also very stark इसके अलावा कुछ-कुछ घटना हैं जो कि यहां पर और भी ज़्यादा घटित होती जैसे कि यहां पर बोला जाता है तो overall देखा जाए तो 183 जिले ऐसे हैं जिनको हम और भी ज़्यादा वन रेवर की कैटेगीरी में रख रहे हैं कि यह और भी ज़्यादा प्रभावित हो सकता है Hydro-metological disasters are related, जैसे कि यहां पर cyclone आएंगे, flood आएंगे जबकि 349 डिस्टिक ऐसे हैं जहां पर सूखा पढ़ने वाला है एंग बुला जा रहा है यह जो steady रही थी वो generate कर पाती है particularly इस्थान विसेज के बारे में जानकारी दे पाती है जहां पर high exposure of hydromate hazards हैं जैसे कि flood आ सकता है, cyclone आ सकता है, drought आ सकते हैं एक साथ यह सारी चीज़ें हो सकती हैं अब कुछ area के हम बात कर रहे हैं जैसे कि बिहार एंड गुजरात तो जो G-spital maps है वो बताता है, hot sport where exposure to drought, flood and cyclone co-existing in stunting and underweight children जो stunted and underweight children है उनमें already से तो समस्या है, हिसात ही साथ यहां पर drought, blood and cyclone आ सकता है इसके अलावा northern planet के लिए हम बात करें, इसमें उत्तर प्रदेश आ जाता है, इसको hot spot किया गया है stunting के लिए, मतलब बच्चों की height जो है जादा बढ़ नहीं पा रही है वहीं यदि हम महराश्ट and South Madrid की बात करें, तो यहां पर बच्चे जो है underweight पैदा हो रहे हैं ख़र में नहीं में पूलाँ की है पー जेड़र म याई और लहाश में पाओभिवर को रहे हैं है कि अग्चानिक कि इसके बात जादू भॉशकरर्स प्छी चॉशकर्डर्स कंदर्स जेदे के इसक liquidity is